तो आज हम देखेंगे फ्रीज को किस तरह से हम cleaning कर सकते हैं पहुती आसान तराइक तरह से आज हम फ्रीज को cleaning करने वाले देखिए फ्रेंस हम आप अपको फ्रीज क्लिएनिक का वीडियो दिखाना आता तो इतना गंदा फ्रीज होने के बावजूद भी हम इसे क्लीन कर सकते हैं, बहुत जल्दी, बहुत असान तरीके से हम इसे क्लीन करेंगे, तो पहले मैं आपको पुरी तरह से फ्रीज का व्यू दिखा देती हूं कि किस तरह से अंदर से ये गंदा हो चुका है, और पात में ह में इसकी खैसल के लिए फुल्शं सब्सक्राइब करेंगे मतक्ति के स्थाए करेंगे थिक में बनास टिकए स्टवन्स बनकी हैं लिए बंसे समेडी आपसे लिएग आ हुद एक जगह पर डाल दीजे और पात में इसे ढखके रखेंगे और आदे गंडे के बाद ही हम इस फ्रिश को क्लील करेंगे ऐसा करने से क्या होता है कि जो फ्रिश के अंदर बद्बू रहती है वो चली जाती है बेकिंग सोडा डालने की वजह से तो मैं अभी इसे ढख रहा हूँ, आप चाहें तो अगर यह भी इस तरफ बहुत ज़शा गंद होगा तो इस तरफ भी आप डाल सकते हैं तो इसे क्लोज करके रख देते हैं तो आदे गंडे के बाद देखे मैं इसे उपन कर रही हूं आदे गंडे के बाद इसके अंदर जो कुछ पदबू होगी वह पूरी तर से निकल जाती हैं दो इसे हम निकालेंगे और फिर अच्छे से स्क्रब करके इसे वाष करेंगे इसके उपर आप निम्भू रगड देंगे तो यह जल्दी से क्ली here सब्सक्राइब नहीं तो आप डीश वाष का यूजह कर सकते बीम लिकभीड के उपर लगा के अच्छे से जलदी से ग्लास क्लीन हो जाएगा अगर पहुत जयादा गंदा नहीं होगा तो आप क्या करें जो स्पोंज रहता है उसे पहुंच कर ले सकते हैं नहीं तो आपका टून क्लोथ का भी यहां यूज कर सकते हैं को अभी मैं इसे निकाल कर अच्छे से "? करने वाली हूं कि ये बहुछ ज्यादा गंदा है देखाना एस आपने त CT बाहर लेकर जाने वालोगी आपको भी दिका दोगी स अज़ी क्षे पर्लिक को भी यहां भी बहुत गंदा हुआ है देखे इस तरह बीच में तो वहां हम थोड़ा सा बेकिंग पॉर डाल देंगे और निम्बू से रगड़ेंगे तो यह ज़दी से निकल जाएगा तो कुछ इस तरकेका है अंदर से यह और और साइड में भी देखें कुछ इस तरकेका है यह दिकली हो दूप माय भी बाहर लेकर आई हूं तो यहां यहीं पैट कर मैं इसे वाश करने वाले हूं इसके लिए मैंने यहां विम लिक्विट लिया है और आप सॉप्ट वाला स्क्रब ही यूज़ करिए। मैंने अभी फिला स्टील का स्क्रब लिया है और मेरे पास अभी सॉप्ट वाला नहीं है इसेले। मैं आपको दिखाती हूं किस तर से क्लिंग पर आए बाद में हम इसका ब्रश का यूज़ करेंगे और इस तर से निकालेंगे आप चाहे तो यह आप विनेगर का भी यूज़ करा सकते हैं तो फ्रंट्स या आप स्क्रब मिलता है उसी का ही यूज़ कीज़े नहीं तो क्या होता कि इस ग्लास के ऊपर ग्रैश आ सकती हैं तो यह बिल्कुल अच्छा दिखाए नहीं देता बट यह हमारा फ्रिज बहुत पुराना है परी 15 साल हुए है इस फ्रिज को लेकर सुक्रब तो मेरे पास एकच्छुले सॉप्ट वाला स्क्रब नहीं है इसलिये मैंने इस क्रप का यूज किया है बट मैं इससे दीरे-दीरे से कर रहा हूं देखिए जिस जगह पर सक्रब का यूज नहीं होता उस जगह पर आप सिंप्ली ब्रेश लेंगे परेश वी आप किनारे क्लीन करेंगे तो भी यह जल्दी से क्लीन हो जाएगा तो अगर के अंदर इस तरह से क्लीन नहीं कर सकते हम और वीडियो में अच्छे से दिखाए भी नहीं देटा इसलिए मैं इसे बाहर लेकर आई हूँ फ्रेंट्स तो अगर आपको किचन के बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स की जान करें चाहिए या अलग अलग तरकी की क्लीनिंग के वीडियो चाहिए तो मेरे चानल पर पहले ही है आप प्लेलिस्ट जरू चेक करें इस वीडियो के एंड में मैं एक प्लेलिस्ट लगा दूंगी तो आप प्लेलिस्ट जरू चेक कर लीजे तो आपको बहुत सारी इंफरमेशन मिलने वाली है इस वीडियो से तो देखे इसे मैंने वाश किया है बिल्कुल नया जैसा ही चमक रहा है तो आप ग्लास को भी हम क्लीन करेंगे तो ग्लास भी इस तरह से क्लीन हो जाएगा अगर आप इ इतना गंदा होने के बाद उसे सकरप करना ही चाहिए रहले हम और ढौका वीडियोस को देखे देगे अगर आपको किलीट पूइन देखने हितरमेशन कारी हो पात मेद incentiv civiche देंगे जरूर चेक करें अगर आपका फ्रिज इससे भी बहुत जादा गंदा होगा तो आप इसी तरह से इसे क्लीन करें यह पिल्कुल नए जैसा निकलेगा बहुत ही बड़िया लगता है वाश करने के बाद अच्छे से क्लीन करने के बाद और जो बद्बुखा प्रॉब दाग है इस फ्रिज के अंदर उसे इस तरह से रप करेंगे सिंप्ली से रप करेंगे तो भी जल्दी से मिक जाएगा तो यह बहुत ही आसान तरीका है अगर आपके पास निम्बू नहीं है तो आप यह विनेकर का भी यूज कर सकते हैं फिनेकर और सोडा को मिक्स करके आप किसी भी स्पॉंच से इसे अच्छे से पॉंच कर लेंगे तो भी यह निकल जाएगा बहुत जल्दी यह जो डाग ढबे रहते हैं फ्रिज के अंदर के वह निकल जाते हैं तो मैंने यह इस तरह के का क्लोथ लिया है तो कभी भी आप फ्रिज को क्लीन करते हैं तो इसी तरह के का क्लोथ लेने का सोचे तो इससे क्या होता कि जो कुछ डर्ट होगा वो जल्दी से हट जाता है आपने देखाना फ्रिश के अंदर कितनी गंदी की इकटा हुई है इस क्लोथ का यूज़ करेंगे तो आपको बार पाने में डिप करने की जुर्ड़त नहीं ये क्लोथ को इक ही बार आप पाने में इसे डिप करेंगे तो पूरी तरसे फ्रिश को क्लीन कर सकते हैं बात में दो तिन भार हम अच्छे से इसे पोच कर लेने वाले है बड़ जब आप इसे क्लीन करते हैं तो बड़ी तकलिप नहीं होगी इस क्लोथ का आप यूज़ करेंगे तो देखें अंदर की तरफ भी बहुत गंदा है तो उसे भी हम पहले जैसी रग लेंगे अगर इससे भी बहुत जादा गंदा है तो आप क्या करें इसे लगा के थोड़ी देल करीब आदा मिनिट ले चोड़ दीजे तो यह तुरं निकल जाएगा तो देखाना कितना भी गंदे से गंदा फ्रिज होगा तो भी आप इस तरीके से बिल्कुल नए जैसा इसे निकाल सकते हैं कितना आसान तरीका है आपको इसे देखकर लगता ही होगा कि अभी जाकर फ् को क्लीन करके देखिए आपका भी इसी तरह से चमकेगा तो देखिए निच की तरह बहुत ज़्यादा गंदा है तो उसे भी मैं उसी तरीके से क्लीन कर रही हूं अगर आप हबते में एक पार फिनेकर से इसे पहुंच कर लेंगे तो भी क्या होगा कि उद्गू भी नहीं कार खेर है और फृज रहें और फृज हमेशा क्लीन ही रहेगा तो आप कभी भी फृज में कुछ भी चीजे रखते हैं तो उस सभी चीजों को आप ढ़के रखें और बहुत ज़्यादा फृज को भर-बर कर नहीं रखना फ्रांस कभी भी फृज को 80% तक ही भरकर रखिये क्या होता कि हम भर भर कर इसमें चीजें रखते जाते हैं कभी कबर हम भूल भी जाते हैं कुछ सब्जिया सड भी जाते हैं बट हमें याद नहीं रहता तो इसी वज़ा से आप ज़्यादा मत सामान इसमें रखे पहुँच चीज़े इसके अंदर रखने से क्या होता कि इतने अच्छे से ये चीज़े नहीं रहता इसलिए पर ये थोड़ सा खाली रहना चाहिए फ्रीश भाद शाव्य तो चैबि Geos इसके जो किनारे रहते हैं उसमें भी हम ब्रश करेंगे तो इससे पहले मैंने इसमें नीमबू और सोडा को लगाया था और बात में देखें मैं इसे निकाल रही हूं तो पहले हम नीमबू और सोडा को इसके बीच में लगाएंगे तो जल इसके अंदर कितनी भी गंदेगी ह तो निकल जाती है तुरंट तो देखिए मैं अभी सिंप्ली से प्रश कर रही हूं थोड़ी देर में आपको मैं इसे पूंश कर दिखा देती हूं कि इसके अंदर कितने गंदिकी है तो इस तरह से आप दो-तिन बारे से पूंश कर लीजे तो आप देखी सकते हैं कुछ इस तरके का ये काला सा हो चुका है साइट से भी हम अच्छे से पूंश कर लेंगे तो फ्रेंट्स फ्रिच क्लिंग करने के बात जब आप इसमें सभी चीजे भर कर रखेंगे तो आप उस टायम क्या करें कि हमेशा एक नीमबु को कट करके उसके अंदर रखी उस तरके से नीमबु को आप आदा करके दो-तीन दो आप जब देंगे तो फ्रिच के अंदर जो पदबु आने वाली वो नहीं आएगी और अंदर से फ्रिच हमेशा फ्रेश लगेगा सो देखें बाहर की तरफ से भी हम इस तरह से इसे पौंश कर लेंगे अगर बाहर की तरफ से पहुँच जदा फ्रिच कंदा हैं तो अच्छे से पहुंच कर लेंगे देखिए इस तरह भी तो फ्रेंट्स अगर आपके भी घर में इस तरह की का चोटा वाला फ्रेश होगा तो उपर क्या जो फ्रीजर का सेक्षन है उसमें आइस पहुत जल्दी कटा हो जाता है तो आप बार बार उसका जो बटल रहता है वह द दबा दीजे चार-पाच दिनों के बाद आप इसका बटन दबाते रहें तो देखे मैं इसे पूरी तरह से क्लीन कर लिया है अभी बिल्कुल यह नए जैसा दिकाए दे रहा है फट अफट से इसके अंदर के जो ट्रे है वह हम लगाएंगे ग्लास बगेरा लगा के लेंग वो भी वीडियो में जल्दी से लेकर आने की कोशिश करोंगे इफ यू लाइक मैं वीडियो प्लीज सब्सक्राइब मैं चानल और एंच यू थैंक यू बर वचिंग आशान स्टेस्टी वर्ट